Hello friends, welcome back to TubeTalk. दोस्तों, कम से कम बारह महीने के इंतजार के बाद फाइनली Black widow थिएटर्स में रिलीज हो चुकी है और मैंने अपने कल के वीडियो में आपसे वादा किया था कि मैं इसका रिव्यू आपके लिए लेकर आऊँगा। तो अब इस वीडियो में आपको Black widow का रिव्यू तो देखने को मिलेगा, इसके साथ आपको ये भी जानने को मिलेगा कि अगर आज आप इसे देखना चाहते हैं तो आप इसे कैसे देख सकते हैं, और अगर आप थोड़ा वेट करना चाहते हैं, इसे थिएटर्स में देखना चाहते हैं इंडिया में, तो उसकी रिलीज डेट क्या होगी। इसलिए वीडियो भले ही थोड़ा सा लंबा हो लेकिन इसे पूरा सुनना ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। मैं दोबारा आपको एक बात रिपीट कर दूँ, मेरे इंस्टाग्राम पर मुझे अगर मैसेज करोगे तो आपकी पूरी हेल्प करता रहूँगा वहाँ पर मैं, जैसे मैं अपने और फॉलोअर्स की करता हूँ। एक्सप्लिसिटली मैं आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं बता पाऊँगा। तो दोस्तों, अगर बात करूँ पहले मैं Black widow के रिव्यू की, तो ये जो कहानी आपको देखने को मिलेगी ये कहानी है नताशा की, जो कि कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर twenty sixteen में एंड होती है। उसके बाद नताशा एक हाइड आउट में चली जाती है और उसके बाद एवेंजर्स एंड गेम की कहानी आती है। तो उसके बीच में नताशा कहाँ थी, यही कहानी कवर करती है Black widow की। नताशा वहाँ से हाइड आउट से निकलने के बाद पहुँचती है नाइन्टीज़ में अपनी फैमिली के पास, जहाँ पर हैं उसके पेरेंट्स, जहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे डेविड एज एंड उसकी मदर देखने को मिलेंगे मिलिना, जिसमें रेचल वीस, और उसके साथ साथ आपको उसकी सिस्टर भी देखने को मिलेगी येलेना। और कैसे येलेना और नताशा दोनों कैसे सोवियत संघ का पार्ट बनते हैं उनके एक ऐसे Black widow मिशन में, और आखिर इस मिशन का अल्टीमेट मोटिव क्या है, ये सब जानने के लिए आपको देखनी पड़ेगी Black widow. लेकिन आइए मैं आपको बताता हूँ इस मूवी के पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स। सबसे पहले बात करूँ इस मूवी के पॉजिटिव्स की, तो इस मूवी में दोस्तों आपको इमोशंस, रिलेशंस और एक्शन का एक बैलेंस तड़का देखने को मिलेगा, जहाँ पे एक्शन सीन्स काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी डिसेंटली बनाए गए हैं, शूटिंग, प्रोडक्शन, उनकी सिनेमाटोग्राफी बहुत अच्छी है, म्यूज़िक बहुत अच्छा है, और इसी के साथ साथ उनकी जो प्लेसिंग ऑफ इवेंट्स है वो काफ़ी डिसेंट है। अगर मैं बात करूँ इसके थोड़े से नेगेटिव्स की, तो मुझे वही लगा कि थोड़े से लिमिटेड इसमें एक्शन सीन्स हैं, तो जो एक्शन लवर्स हैं उनको थोड़ा थोड़ा बीच में गैप मिलेगा before this actually see action scene. अब बात करते हैं इंडिया में आज इसे आप कैसे देख सकते हैं। दोस्तों, आज ये सिर्फ और सिर्फ डिज्नी प्लस पे रिलीज़ हुई है, जो कि यू एस का एक ओ टी टी प्लेटफॉर्म है। वहाँ पे रात को बारह बजे पैसिफिक टाइम से रिलीज़ होगी, तब इंडिया में दोपहर के साढ़े बारह बजे होंगे। आज अगर आप इसे देखना चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में देख सकते हैं। अब डिज्नी प्लस जो कि यू एस का प्लेटफॉर्म है उसे आप इंडिया से वाया वी पी एन एक्सेस कर सकते हैं, जो कि एक हैसल है, और डिज्नी प्लस पे भी ये डायरेक्टली अवेलेबल नहीं है, उसके ऊपर से तीस डॉलर भी खर्चने पड़ेंगे इसका प्रीमियम लेने के लिए। वहाँ पर इसे फ़िलहाल स्ट्रीम किया गया है। तो अगर आज इसे आपने आपको देखना है, इंस्टाग्राम कर लेना मुझे, तो देखते हैं कि हम आपके लिए क्या कर सकते हैं। अब बात करूँ इसके इंडिया के थिएटर रिलीज डेट की, तो थिएटर रिलीज डेट फिलहाल डिले हो गई है, लेकिन सेकेंड वीक ऑफ अगस्त में मोस्ट प्रॉब्ली इसे रिलीज़ कर दिया जाएगा, क्योंकि अब फास्ट एंड फ्यूरियस की डेट भी रिलीज डेट आ चुकी है पाँच अगस्त की, और इसके साथ साथ अ क्वाइट प्लेस टू और कॉन्जरिंग भी मोस्ट प्रॉब्ली अगस्त में आपको देखने को मिल जाएंगे, तो उसी टाइम पे शायद Black widow भी आपको देखने को मिल जाएगी। बात करूँ इंडिया के O T T release date की, तो डिज्नी हॉटस्टार पे इसे रिलीज़ होना है, जहाँ ये हिंदी में रिलीज़ होगी, क्योंकि थिएटर्स में भी ये हिंदी ओरिजिनल लैंग्वेजेस में रिलीज़ होगी, और ओ टी टी पे भी ये हिंदी और रीजनल इंडियन लैंग्वेजेस में रिलीज़ होगी। तो जब ये इंडिया में रिलीज़ होगी तो ये डिज्नी हॉटस्टार पर रिलीज़ होगी, जिसकी डेट है एट्थ अक्टूबर, जो फिलहाल तक की डेट है। लेकिन अगर इसका सिनेमा रिलीज़ डिले हुआ तो हो सकता है इसका ओ टी टी रिलीज़ भी डिले हो जाए, लेकिन फिलहाल के लिए आठ अक्टूबर को डिज्नी हॉटस्टार पर आप मान को चलें कि आपको देखने को मिलेगी और वहाँ पर ये हिंदी में भी स्ट्रीम करेगी। आज ही अगर देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस पे रिलीज़ हुई है, सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में। उसे देखना है तो मेरे को एक बार इंस्टाग्राम कर लेना, कुछ हेल्प हो सकी तो मैं आपकी कर दूंगा। दोस्तों मेरा एक छोटा सा वीडियो था आप लोगों के लिए, पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Until I get back to the next video, it's goodbye from TubeTalk.